चलिए ये शुरू करते हैं post market analysis fifth June का, after election result. Back tester में चलेंगे, निफ्टी ऑलरेडी सेलेक्टेड है, सिक्स जून की एक्सपायरी, पाँच जून का डेट और नौ पंद्रह पे देखते हैं क्या होगा। मार्केट दो सौ चौवालीस पॉइंट गैप अप ओपन हो रही है। यहाँ पे प्री ओपनिंग में क्या डाटा दिख रहा है, मार्केट 244 गैप अप ओपन हो रही है। कलर थोड़ा मार्कर का चेंज करते हैं, ठीक है जी। मैक्सिमम ओआई अगर पुट साइड के देखें तो ये है अपना बाईस हजार पे। मैक्सिमम ओआई कॉल साइड में है बाईस हजार पाँच सौ पे, सेकेंड हाईएस्ट है बाईस हजार पे। मार्केट सपोर्ट से के पास है, ये मार्केट जो ओपन हुई है सपोर्ट के पास है, तो इसका टेंडेंसी रहता है एक बार सपोर्ट की तरफ मूव करे। ये बात याद रखेंगे कि सपोर्ट की तरफ पहले मूव कर सकता है। अगला ही टिक देख लेते हैं क्या हुआ, सपोर्ट के आसपास ही आ गई हो। सपोर्ट और रेजिस्टेंस दोनों बाईस हजार पे बन गए। रेजिस्टेंस बना है वॉल्यूम के कारण से, यहाँ पे वॉल्यूम है मैक्सिमम, ठीक है। सपोर्ट बना वॉल्यूम एंड ओआई चेंज के कारण। ओआई मैक्सिमम यहाँ था लेकिन वो नीचे दिख रहा है, इक्कीस हजार पांच सौ पे दिख रहा है। नाइन्टी फोर परसेंट कम नहीं होते हैं दोनों साइड में, नाइन्टी फोर परसेंट, नाइन्टी फोर परसेंट। और नंबर्स में अगर कंपेयर करें तो ये कॉल साइड में ज्यादा है, मार्केट पे बेरिश प्रेशर हो सकता है। अब चलते हैं डायरेक्टली नाइन थर्टी पे। नाइन थर्टी पे चलते, नाइन थर्टी पे, नाइन थर्टी पे क्या डाटा दिख रहा है, सपोर्ट सिर्फ वॉल्यूम का रह गया है, रेजिस्टेंस में वॉल्यूम ऊपर चला गया है कहीं, लेकिन रेजिस्टेंस अभी ninety three percent, ninety percent OI की राइटिंग यहाँ पे हुई है, नंबर्स भी इंक्रीज हुए हैं, राइटिंग भी हुई है। सपोर्ट अगर ओआई चेंज की अगर नीचे अगर शिफ्ट होती है तो कहाँ पे बनेगी, एट हंड्रेड पे बनेगी। और अगर मार्केट बहुत बेरिश रहा तो इक्कीस हजार पाँच सौ तक हो सकता है, इक्कीस हजार पाँच सौ तक भी मार्केट आ सकती है। मार्केट का ट्रेंड क्या दिख रहा है, slightly bearish, not very bearish, slightly bearish. क्यों? क्योंकि यहाँ पे fifty six percent put call side में राइटिंग है और फोर्टी फोर परसेंट पुट साइड में राइटिंग। इसके अलावा और क्या देखना चाहिए मार्केट को पता करने के लिए, यहाँ पे डेल्टा अगर देखें तो कॉल साइड की ज्यादा है, मोमेंटम दिखा रहा है मार्केट अप साइड का। उसके अलावा सीपीआर वॉल्यूम देखें तो वन पॉइंट फाइव के आसपास है, बहुत बुलिश होता है ये। PCR of OI and OI change negative है, ये दोनों बेरिश दिखा रहे हैं। अभी के लिए क्या कर सकते हैं हम लोग, लेवल ड्रॉ करेंगे पहले तो बाईस हजार के सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस ड्रॉ करते हैं। हालांकि बाईस हजार सपोर्ट रेजिस्टेंस काफी नहीं होंगे क्योंकि एक ही कैंडल में दो दो लेवल को क्रॉस कर रही है। इतनी छोटी सी रेंज दिख रही है लाइन कैंडल के कंपेरिजन में प्रीवियस डे का है। वैसे तो ट्रेड प्लान करना है तो क्या कर सकते हैं, अभी जैसे मार्केट बेरिश दिख रहा है, बाईस हजार से नीचे आता हुआ दिख रहा है, हम लोग क्या क्या कर सकते हैं तो बाईस हजार से नीचे एक एक <laughs> एक एक हंड्रेड वन वन हंड्रेड के लेवल ड्रॉ करेंगे क्योंकि मार्केट हंड्रेड पॉइंट्स का ही मूव दे रही थी कैंडल में, पर कैंडल ऐसा कुछ मूव आ रहा था। नीचे अगर मार्केट आया तो नाइन हंड्रेड और सबसे ज्यादा ओआई एट हंड्रेड पे है तो मे बी एट हंड्रेड तक आ जाए ओआई चेंज। तो ये दो लेवल ड्रॉ कर लेते हैं। यहाँ से अगर अप साइड में मूव होना है तो क्या होना पड़ेगा, बाईस हजार को पहले तो बुलिश होना पड़ेगा, अभी के लिए बेरिश है। हुआ तो इक्कीस हजार पे जाएगी, इक्कीस हजार के रेजिस्टेंस को ड्रॉ करें या सपोर्ट को, सपोर्ट को ड्रॉ कर, कुछ भी कर। नीचे साइड में सपोर्ट कर रहे थे, ऊपर साइड में रेजिस्टेंस कर लेते हैं। दो सौ सत्रह की लेवल आ रही है, इसको भी ड्रॉ कर ही लेते हैं। वीकली वाले पे काम करना चाहें तो उससे भी कर सकते हैं, वो भी ठीक काम करा था। सुबह सुबह इतने ज्यादा लेवल बन रहे हैं, नीचे के दो दो लाइन पे करा है, इसको हटा देखिए, इसको हटा दे। अभी देखते हैं मार्केट क्या होता है। पहले नाइन थर्टी पे चलेंगे। मार्केट ओपन हुआ, बेरिश कैंडल बना, दूसरा भी बहुत बड़ा बेरिश कैंडल बना, तीसरा और भी ज्यादा बेरिश कैंडल बन गया। कहाँ पे 921 है, अभी तो 930 भी नहीं हुआ और मार्केट 800 के सपोर्ट तक आ गई, 800 के सपोर्ट पे आ गई। यहाँ से बाउंस कर सकती है, मे भी कर सकती है, लेकिन नीचे क्लोजिंग दी है तो 700 के सपोर्ट को ड्रॉ करते हैं। 700 के रेजिस्टेंस नहीं ड्रॉ करते हैं, मार्केट वोलेटाइल है, एक ही कैंडल 50 से ज्यादा के ही बन रहे हैं, इसके कारण से नहीं कर रहे हैं। अब चाहे तो कर सकते हैं, थोड़ा मेहनत लगेगा। और, और नीचे आ गई और यहाँ से वापस भी चली गई, जैसे नीचे आई थी वैसे वापस चली गई। 930 पे, 930 पे जब कैंडल बनना शुरू हुआ था, मार्केट 800 के सपोर्ट से वापस गई है। उससे पहले एक हैमर कैंडल भी बनाई है। क्या यहाँ से कॉल बनता था? 930 पे हम लोग डाटा देख रहे हैं, यहाँ पे मैक्सिमम वॉल्यूम 22,000 पे है, ये मैक्सिमम वॉल्यूम 22,000 पे है। हम लोगों ने एक्सपेक्ट करा था कि यहाँ पे मैक्सिमम हुआ है तो मे बी अगर डाउनफॉल आती है तो 800 तक आ जाएगी, और उससे भी नीचे जाती है तो ये 500 तक जाएगी। मार्केट आई नीचे 800, इस प्रीवियस कैंडल ने 800 के सपोर्ट से ऊपर क्लोजिंग दी है। हम लोग सपोर्ट से काफी नीचे हैं तो एक काइंड ऑफ सेफ ही हो जाता है, लेकिन इतने खौफ के माहौल में कॉल ले पाना काफी मुश्किल होता है। फिर भी ये 800 से एक कॉल बन सकता है अगर लिया हो तो। ये 800 का सपोर्ट है, हमारा सपोर्ट अभी भी 22,000 पे है, हमारा सपोर्ट अभी भी 22,000 पे है, लेकिन कैंडल नीचे तक आ गई थी, कहाँ तक? तो 800 के सपोर्ट तक। 800 का ही सपोर्ट है ना ये, 851 800 का सपोर्ट का वैल्यू है। ये लेवल्स ऐसे क्यों आ रहे हैं? डाटा ही कुछ ऐसा है, माहौल ही कुछ ऐसा है। आईवी 10-12 की हुआ करती थी, अभी 30 की चल रही है, पुट साइड में तो 45 की चल रही है, हाफ सेंचुरी लगाने वाली है। उसके बाद प्रीमियम अगर देखें तो प्रीमियम काफी ज्यादा बढ़े हुए हैं, बहुत ज्यादा है, कॉल साइड के भी पुट साइड के भी, और इतने बढ़े हुए हैं कि मार्केट 130 पॉइंट्स अप होने के बाद भी ये, ये स्पॉट प्राइस के पास है मार्केट 22,000 के, वहां से 1 2 3 स्ट्राइक प्राइस तक मार्केट नेगेटिव है, प्रीमियम नेगेटिव है। मतलब 130 पॉइंट गैप अप अगर है, मतलब मार्केट ऊपर चल रही है, फिर भी ये प्रीमियम डिक्रीज ही हुए हैं। इस साइड में तो बहुत ज्यादा डिक्रीज हुए हैं, यहाँ पे भी डिक्रीज हुए हैं। तो इसका कारण क्या हो सकता है? डीके ज्यादा हुआ है। डीके क्यों ज्यादा हुआ? क्योंकि प्रीमियम ऑलरेडी बहुत ज्यादा पहले से बैठा हुआ था। तो यहाँ से एक कॉल का ट्रेड बनता। मार्केट वोलेटाइल है, संभल के करना चाहिए। इस कैंडल ने ऊपर क्लोजिंग दी, दूसरे कैंडल ने रिटेस्ट करी, हमारे लिए टारगेट यही तक रहता है। एक्चुअली में टारगेट तो आधा ही होता नॉर्मल बाजार में, लेकिन यहाँ पे यहाँ तक रहेगा। और दूसरी बात, एसएल भी अगर हम लोग टारगेट डबल ले रहे हैं तो एसएल भी डबल होनी चाहिए। तो 50 और नीचे अगर आए इस कैंडल के लो के, तो हमारा एसएल इतना रहना चाहिए। Risk reward one is to one point five, one is to two नहीं मिल रहा है, वन इज टू टू करना है, यहाँ तक ले जा सकते हो आप। ये कौन सा लेवल है? अगर मैं ले जाना चाहता हूँ तो 22,000 के रेजिस्टेंस तक ले जाऊंगा। 22,106 का लेवल है, तो यहाँ तक, इनफैक्ट यहाँ तक आप टारगेट ले सकते हो चाहो तो 22,000 या 22,000 के सपोर्ट तक, जो कि बाईस जीरो चौवन है। डिसाइड करना है आपको कितना टारगेट लेना है। ये करेंगे तो कितना रहेगा, three is to one is to three हो रहा है रिस्क रिवार्ड।
थ्री पॉइंट टू फोर हो रहा है। एसएल आपके बड़े रहेंगे, फिफ्टी सिक्सटी पॉइंट्स के रहेंगे, क्योंकि मार्केट ही इतना वोलेटाइल है तो टारगेट भी तो बड़े होने चाहिए। तो टारगेट एटलीस्ट हंड्रेड पॉइंट्स का तो होना चाहिए। यहाँ पे एक सौ पचपन, दो सौ कितने पॉइंट का मिल रहा है, दो सौ पॉइंट का मिल रहा है और एक ही कैंडल में मिल रहा है, वो भी कम क्वांटिटी से करेंगे तो होल्ड कर सकते थे, ज्यादा क्वांटिटी से तो यहीं बुक करना पड़ेगा, तो रिस्क रिवार्ड आपका खराब होगा। अब यहाँ पे चलते हैं तीन मिनट आगे, डाटा में कुछ चेंज हुआ था क्या? यहाँ हंड्रेड परसेंट स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बन गया था, सपोर्ट स्ट्रॉन्ग बन गया, अब तीनों आ गए, सपोर्ट स्ट्रॉन्ग बन गया। बाईस जीरो बावन, बाईस जीरो बावन का लेवल है, इसके ऊपर निकलती है तो बाइंग बनेगी, उससे नीचे जितने लेवल मिल जाए वहां से भी बाइंग बनेगी। सपोर्ट और 900 के सपोर्ट पे मार्केट थी यहाँ पे, तो आपके लिए तो यहाँ से भी बाइंग बन रही थी, आप यहीं पे बुक कर लिए हैं तो ये रिट्रेसमेंट अगर नीचे आती है तो फिर से कॉल का ट्रेड किया जा सकता है, या बाईस जीरो बावन से ऊपर निकलता है तो भी कॉल का ट्रेड किया जा सकता है। कैंडल देखते हैं नीचे आती है या नहीं। रेजिस्टेंस प्रॉपर ये बाईस, बाईस हजार के सपोर्ट को टच किया, नीचे ही है अभी, ऊपर नहीं निकला है तो कॉल का भी बनेगा नहीं, लेकिन नीचे आ गई है। ये कौन सा लेवल आया है? तो 900 का सपोर्ट आया है, 951, 900 का सपोर्ट है। कब आया था? ये आया था लगभग 933, 933 पे डाटा देखते हैं, नाइन थर्टी, नाइन थर्टी थ्री का ही डाटा। तो यहाँ पे 22,000 का सपोर्ट स्ट्रॉन्ग दिख रहा है, 22,000 का सपोर्ट स्ट्रॉन्ग दिख रहा है, और उसके साथ साथ मार्केट 900 के सपोर्ट पे चल रही है, 900 के सपोर्ट पे चल रही है, तो एक बाइंग का ले-, लेवल बनता है ये, यहाँ से एक बाइंग की जा सकती है। नॉर्मल मार्केट रहता थोड़ी सी तो ये 22,000 के सपोर्ट से ही मिलता, अभी बाईस नाइन हंड्रेड के सपोर्ट से मिल रहा है, पिछला 800 के सपोर्ट से मिला था, तो 50 पॉइंट्स को तो कुछ काउंट ही नहीं कर रहा मार्केट। 950 के सपोर्ट का हम लोगों ने लाइन भी नहीं ड्रॉ करा है, 900, तो एक यहाँ पे बाइंग लेवल बनता है। अब एक बार और कर लेंगे, 900 के सपोर्ट से ले रहे हैं ना, तो उसके नीचे वाले स्ट्राइक प्राइस क्या चाहिए हमको, बेरिश नहीं होने चाहिए, जो कि नाइन एट फिफ्टी बेरिश नहीं है। 100 पॉइंट्स 800 का भी देखेंगे, वो भी बेरिश नहीं है, तो यहाँ पे लिया जा सकता है। सपोर्ट स्ट्रॉन्ग बन रहा है, रेजिस्टेंस थोड़ी सी कमजोर हो रही है। यहाँ पे वाई चेन के परसेंटेज डिक्रीज हुए हैं, वाई तो अभी भी बना हुआ है, वॉल्यूम का तो यहाँ 100% था, ऊपर शिफ्ट हुआ है। अब इसकी टारगेट क्या रखेंगे, तो 22,000 के रेजिस्टेंस तक रखेंगे। एक सौ दो, एक सौ दो का लेवल आ रहा है, 106 हम लोगों ने बनाया है। सुबह 9:30 से 9:32 थोड़ा सा चेंज हो सकता है, यहाँ तक रखेंगे, एटलीस्ट वहां तक रखेंगे। और एसएल कितना रहेगा, तो वही रहेगा 50 पॉइंट्स के आसपास, 50 पॉइंट्स के आसपास की एसएल रहेगी। कैंडल नीचे क्लोजिंग करा है तो हमको डाटा देखना पड़ेगा। 936 पे देखते हैं, सपोर्ट स्ट्रांग है, सपोर्ट में दिक्कत नहीं है, वॉल्यूम नीचे आके रेजिस्टेंस बनाया है 22,000 पे, उससे भी हमको दिक्कत नहीं होगी क्योंकि हम लोगों ने 900 के सपोर्ट से बाइंग करी है। एक्सपेक्टेड क्या है, 22,000 के रेजिस्टेंस तक का टारगेट, तो यहाँ पे दिक्कत नहीं होनी चाहिए। एक कैंडल नीचे आई है लेकिन ऊपर जाके क्लोजिंग दी, अगर नीचे आती तो फिर से एक बार डाटा देखते हैं, वैसे नीचे आई थी तो डाटा देख लेते हैं। Nine thirty nine, nine thirty nine पे भी कोई दिक्कत नहीं है, सपोर्ट 22,000 का है, मार्केट 900 के सपोर्ट पे चल रही है अभी, दो लेवल नीचे। फिर से कैंडल नीचे आई, नीचे ही क्लोजिंग दी। एक बार फिर डाटा देखते हैं 942 पे क्या दिख रहा है। 942 पे सपोर्ट स्ट्रॉन्ग हो रहा है क्या? हो रहा है, क्योंकि नीचे के परसेंटेज तो डिक्रीज हुए हैं। उसके साथ साथ यहाँ पे रेजिस्टेंस भग गया है, रेजिस्टेंस वापस से ऊपर चला गया है। रेजिस्टेंस 22,000 का कहाँ पे चला गया तो बाईस पाँच सौ पे। अगर यहीं से बड़ा टारगेट अगर सोच रहे हैं ना तो बाईस हजार एटलीस्ट बाईस हजार दो सौ पचास तक, बाईस हजार दो सौ पचास, थ्री हंड्रेड सेवेंटी एट तक मार्केट टारगेट दे सकती है। Support strong, resistance shifted to top, नीचे ऊपर से नीचे आया वापस चला गया, कहाँ तक, 500 तक, तो इसका आधा रास्ता तक तो जाएगी, और वैसे शिफ्ट हो गई है तो पूरा रास्ता भी जाएगी। अभी के लिए इस ट्रेड को कंटिन्यू करते हैं, आगे जब टारगेट आने वाला होगा या एसएल आने वाला होगा वहां पे डिसाइड करते हैं आगे कंटिन्यू करना है या नहीं। अभी कैंडल नीचे आई है, ऑलमोस्ट हमारे एसएल के आसपास आ चुकी है। 945 पे फिर से डाटा देखेंगे, 945 पे अभी भी सिचुएशन वही है, यहाँ पे थोड़ा सा वाई बढ़ा है, वाई चेंज है, वाई बढ़ा है। एक बार 22,000 के स्ट्राइक प्राइस देखते हैं, बेरिश हो गया है। 900 का स्ट्राइक प्राइस देखते हैं, जहां से हम लोगों ने बाई किया वो बुलिश है, तो मैं भी एसएल खा के वापस जाए, लेकिन जाएगी तो ऊपर। नीचे आ गई तो इस ट्रेड को क्लोज कर देना है। 50 पॉइंट्स का एसएल यहाँ पे चला गया है। नीचे अब फिर से आती है 900 के सपोर्ट पे तो बाइंग बनेगी, या ऊपर निकलती है तो बाइंग बनेगी। नीचे आई लेकिन कैंडल नीचे ही क्लोजिंग करा, इस कैंडल ने नीचे क्लोजिंग करा। पुट का तो कुछ बनता नहीं है क्योंकि रेजिस्टेंस ऊपर है, सपोर्ट स्ट्रांग है, तो यहाँ पे पुट का कुछ बन नहीं रहा है। कैंडल को ऊपर क्लोज करना होगा तभी करेंगे। यहाँ पे करा है 954 पे कैंडल फिर से ऊपर क्लोज करा है 900 के सपोर्ट से। 954, 954 पे देखिए मार्केट नीचे आ गई है, जिसके कारण से ये 100% दिख रहा है, क्योंकि मार्केट यहाँ से नीचे की तरफ देखता है सपोर्ट ढूंढने के लिए, ये इस स्ट्राइक प्राइस को नहीं देख रहा है। जहां पे सपोर्ट चल रही है ना उससे दो स्ट्राइक प्राइस नीचे देखता है पुट साइड में ओटीएम की तरफ, क्योंकि सपोर्ट नीचे से दिया जाता है ऊपर से नहीं, जिसके कारण से इन पे फेंट येलो कलर हो गया है, लेकिन एक्चुअल में अभी भी मैक्सिमम नंबर यहीं पे है, 22,000 ही है हमारा सपोर्ट। मार्केट वोलेटाइल है, नीचे आ गई है, जिसके कारण से ये अब 100% नहीं है और आपको यहाँ पे 900 का सपोर्ट दिख रहा होगा। 900 का सपोर्ट ओआई चेंज के कारण से दिख रहा है। मार्केट भी 900 के सपोर्ट पे है, एट, एट ट्वेंटी नाइन है ना, 850 का सपोर्ट है, मार्केट वहीं पे चल रही है। तो सिचुएशन अभी भी बोल रहा है कॉल लेने के लिए, कॉल ले सकते हैं क्या, 900 के सपोर्ट पे है। एक बार 850 और 800 के स्ट्राइक प्राइस को देखेंगे, अगर वो बेरिश नहीं है तो लेंगे फिर से। यहाँ पे थोड़ा सा बेरिश दिख रहा है, 850 इंक्रीजिंग था, डिक्रीज हुआ है, दोबारा से थोड़ा सा इंक्रीज हुआ है, लेकिन वो सफिशिएंट नहीं रहेगा हमारे लिए। 800 लेकिन साथ दे रहा है, 800 अभी भी अप ट्रेंड में है, पॉजिटिव है, तो 800 साथ दे रहा है, 850 नहीं दे रहा। थोड़ा वेट कर लेते हैं, फिर से कैंडल ऊपर ही क्लोजिंग दी है। 957 पे एक बार डाटा देखते हैं, 957 पे अभी भी ये 100% से ज्यादा है और ये येलो बॉक्सेस में है क्योंकि मार्केट उसके रेंज से बाहर है। अभी 950 से नीचे देखा, देखा जाएगा सपोर्ट ढूंढने के लिए। 800 पे आपको सपोर्ट दिख रहा होगा, 900 पे था, अब 800 पे दिख रहा है क्योंकि ओआई चेंज मैक्सिमम इसके अलावा यहीं पे है। अब फिर से हम लोग 900 का सपोर्ट पे है, वहां से कॉल का प्लानिंग कर रहे हैं, लेकिन अब 850 काफी बेरिश हो गया है, 850 बेरिश, 800 भी थोड़ा बेरिश हो रहा है, तो यहाँ पे अभी अवॉइड करेंगे कॉल का ट्रेड। अब हम लोग 800 के सपोर्ट का वेट करेंगे तो 756 है, या डाटा चेंज होने का। और कैंडल ऊपर चली गई, कहाँ चली गई, 10 बजे तो ये चली गई बाईस हजार के सपोर्ट पे ना, नहीं बाईस हजार नहीं, नाइन फिफ्टी के सपोर्ट पे, नाइन हंड्रेड, नाइन हंड्रेड का रेजिस्टेंस है क्या, nine fifty one, nine fifty one sorry nine hundred के सपोर्ट पे, नाइन हंड्रेड का सपोर्ट नाइन फिफ्टी वन है, नाइन फिफ्टी फाइव पे चली गई है। तो नाइन हंड्रेड के सपोर्ट पे फिर से मार्केट चली गई, जहाँ से हम लोगों ने एक बार कॉल भी लिया था जो फेल हो गया। अब 900 सपोर्ट पे आई है, फिर से 850 और 800 के स्ट्राइक प्राइस देखने पड़ेंगे, वो अभी भी बेरिश दिख रहा है, लेकिन 10 बजे देखना पड़ेगा ना, 10 बजे। तो 850 अब थोड़ा बुलिश हुआ है, नीचे गया था वापस ऊपर आया है, उसके बाद 800, 800 भी अब बुलिश रिकवर करने की कोशिश कर रहा है, तो यहाँ से कॉल ले सकते थे। और पिछला वाला 800 का सपोर्ट था शायद 850, तो हमको 750 और 700 का देखना था पिछले कैंडल में, हम लोगों ने 800 और 850 देखा, वो गलत था, हमको 750 और 700 वाला देखना था जो कि ठीक ठाक बुलिश ही है। 700 वाला देखते हैं, वो भी बुलिश है। तो हम लोग 800 के सपोर्ट पे थे वहां पे, 851 ना 800 का सपोर्ट है, हमको कौन सा देखना है तो उससे नीचे वाला 800 से 750 नीचे आता है, 700 आता है, तो उसके ओआई ग्राफ देखने थे, तो यहाँ पे कॉल का ट्रेड बनता। हम लोगों ने क्या किया, 800 और 850 को देखा, वो तो बेरिश ही होंगे, अगर बेरिश नहीं होते तो मार्केट आती नहीं उसके सपोर्ट तक, तो ये कॉल का ट्रेड भी बन रहा है। गलती क्या हुई, हम लोगों ने 800 और 850 की ओआई देखा, हम लोग को देखना चाहिए 750 और 700, क्योंकि मार्केट 800 के सपोर्ट पे आई थी और 800 ही सपोर्ट था उस टाइम में, 100% ये था। तो यहाँ पे एक कॉल का ट्रेड था, एनालिसिस में मिस्टेक हुआ जिसके कारण से एक ट्रेड छूटा था। बैक टेस्टर में है तो कर सकते हैं। और ये जब टारगेट आई, कैंडल ऊपर क्लोजिंग दी, वहां से भी हम लोगों को कॉल का एंट्री मिल रहा है, तो अगले टारगेट तक के लिए इसको एक्सटेंड किया जा सकता है। एसएल कितना रहेगा तो 50 पॉइंट्स का रहेगा, टारगेट 100 पॉइंट्स ज्यादा का ले रहे हैं तो 50 पॉइंट्स का एसएल रखना पड़ेगा। एक कैंडल उसी लेवल के आसपास क्लोजिंग दिया था, वहां पे देखेंगे दस बज के तीन मिनट पे डाटा, दस बज के तीन मिनट पे वापस से हमारा सपोर्ट आ गया बाईस हजार पे, तो बाईस हजार से ऊपर तो मार्केट एटलीस्ट जाना चाहिए। बाईस हजार की सपोर्ट क्या है, बाईस हजार बावन है, हम लोगों ने बाईस हजार बावन तक का टारगेट रखा है, twenty two thousand fifty two तक का टारगेट रखा है। इनफैक्ट हम लोगों को क्या रखना चाहिए, 102 का टारगेट रखना चाहिए रेजिस्टेंस तक का। आगे चलते हैं, ये टारगेट आ गया है, लेकिन हम लोग को टारगेट रखना चाहिए बाईस हजार के रेजिस्टेंस तक, 102 तक का टारगेट रखना चाहिए। तो क्या कंटिन्यू कर सकते हैं, कर सकते हैं। वापस से इस लेवल पे आइए, कितने बजे आई, तो ये आई है लगभग दस बज के सत्ताईस मिनट पे। वहां डाटा देखते हैं कौन सा लेवल है, ये 900 का सपोर्ट है। फिर से मार्केट 900 के सपोर्ट पे आई, बाईस ट्वेंटी टू थाउजेंड के सपोर्ट पे जाने के बाद दोबारा से 900 के सपोर्ट पे आई है 1027 पे। 1027 पे देखते हैं, 1027 पे सपोर्ट स्ट्रांग है, रेजिस्टेंस फिर से ऊपर की तरफ वीकनेस दिखा रहा है। यहाँ पे इस बार O I and O I change पहले चले गए हैं, वॉल्यूम भी चला ही जाएगा, वॉल्यूम थोड़ा सुस्त रहता है, जाएगा, लेकिन अभी वॉल्यूम रोक रहा है मार्केट को ऊपर जाने से। यहाँ से अगर प्रॉफिट बुक कर लिया था तो दोबारा एंट्री का मौका है, नहीं करा था तो दोबारा से इसी ट्रेड को कंटिन्यू कर सकते हैं अभी भी। एसएल क्या रहेगा तो एसएल और थोड़ा ट्रेल कर सकते हैं। जिन्होंने नहीं करा है उनके लिए एक एंट्री का मौका है। एक बार कंफर्मेशन क्या करेंगे, तो कंफर्मेशन के लिए हम लोग ओआई का ग्राफ देखें, 900 पे है ना, 900 के सपोर्ट पे है, तो 800 और 850।
इनके ग्राफ देखेंगे। ये थोड़ा बेरिश हो रहा है, 850 बेरिश हो रहा है, 800 एक बार देख लेते हैं। 800 बुलिश है लेकिन 850 बेरिश है, 850 थोड़ा बेरिश हो रहा है, थोड़ा बेरिश हो रहा है, तो यहाँ पे अभी अवॉइड करना चाहिए। और जो ऑलरेडी ट्रेड में है वो कंटिन्यू कर सकते हैं क्योंकि वो तो प्रॉफिट में चल रहा है, लेकिन यहाँ पे इस कॉल के ट्रेड को अवॉइड करना चाहिए। आगे चलते हैं, अभी भी कैंडल उसी के आसपास थी। 10:30 पे एक बार डाटा देखते हैं। 10:30 पे अगर 850 वाला अलाउ कर रहा है तो ले सकते हैं, लेकिन अभी नहीं कर रहा है, अभी भी स्लाइटली बेरिश ही दिख रहा है। स्क्रीन कैसे फ्रीज हो सकता है सर? स्क्रीन तो दिख रही है। स्क्रीन फ्रीज है क्या सर? चल रहा है जी, चल रहा है। अभी भी फ्रेश एंट्री के लिए अलाउ नहीं कर रहा है, ये टारगेट आ जाएगा, लेकिन यहाँ से फ्रेश एंट्री नहीं बन रही थी। ये टारगेट बुक कर भी लेते तो यहाँ से एंट्री नहीं बन रही थी कि नीचे के स्ट्राइक प्राइस अलाउ नहीं कर रहा था। अब मार्केट फाइनली 22,000 के रेजिस्टेंस पे पहुंची है। इस लेवल को हटा ही दे क्या? क्या यहाँ से कॉल बनेगा? अगर बनेगा भी तो रिट्रेसमेंट भी बनेगा, ऐसे थोड़ी बनेगा। 1048 पे चलिए देखते हैं डाटा को। 1048 पे फिर से ओआई बढ़ा है यहाँ पे थोड़ा सा, काफी बुलिश हुआ है एक्चुअली। 22,000 का ग्राफ काफी बुलिश हुआ है यहाँ पे। और परसेंटेज देखें, परसेंटेज थोड़ा सा इंक्रीज हुआ है O I and O I change का। ऊपर में 22,500 पे क्या वॉल्यूम दोबारा से इंक्रीज हो रहा है? अभी इंक्रीज नहीं हो रहा है, तो यहाँ पे ये रेजिस्टेंस बनाने की तैयारी हो रही है, रेजिस्टेंस बनाने की तैयारी हो रही है। रेजिस्टेंस वॉल्यूम का है, O I and O I change भी साथ देने आ रहा है। 22,100 के रेजिस्टेंस 210 का लेवल है, ये 210 का लेवल है, यहाँ से पुट का प्लान कर सकते हैं हम लोग। अगर ये रेजिस्टेंस यहीं पे रह गया तो, नहीं तो नहीं प्लान कर पाएंगे। यहाँ से कॉल का प्लानिंग नहीं कर रहे हैं क्योंकि वो एक बार डाटा देख लेते हैं। 1051 पे, 1051 पे ये अभी भी 100% से ज्यादा है, ये 100% से ज्यादा है, वॉल्यूम 100% से ज्यादा है तो दिक्कत नहीं होती है, लेकिन ओआई यहाँ पे 92, 87% है, इसके कारण से हम लोग कॉल का प्लान नहीं कर रहे हैं। मार्केट तो ऊपर निकल गई है रेजिस्टेंस से, लेकिन हम लोग कॉल का प्लान नहीं कर रहे हैं क्योंकि वॉल्यूम है अभी भी 100% से ज्यादा ही है। अगला कैंडल ने भी रिट्रेस करा था, अगले कैंडल ने भी रिट्रेस करा था, वहां पे एक बार डाटा देखते हैं 1054 पे। 1054 पे अभी भी ये 100% से है, लेकिन O I and O I change इसका साथ छोड़ चुके हैं। जब O I and O I change 100% से ज्यादा रहता है तो वो ज्यादा इफेक्टिव रहता है कंपेयर टू वॉल्यूम, क्योंकि वॉल्यूम हट नहीं सकता, घट नहीं सकता है, छोड़ के भाग नहीं सकता, तो वो धीरे धीरे ही कम होंगे उसके परसेंटेज। लेकिन O I and O I change के पास ऑप्शन रहता है कि वो एग्जिट कर लें और वहां से निकल सकते हैं। तो इसके कारण से वॉल्यूम है अकेला, लेकिन उसके साथ साथ ओ आई 87% है। ओ आई को 75% से नीचे होने देते हैं, फिर उसके बाद 22,000 के रेजिस्टेंस पे मिला तो प्लान कर सकते हैं। अभी के लिए कॉल प्लान नहीं कर सकते हम लोग। कैंडल ऊपर चली गई और ये 100 के रेजिस्टेंस से ऊपर क्लोज कर रही है, 100 के ऊपर ही क्लोज कर रही है, 100 के रेजिस्टेंस के ऊपर क्लोज कर रही है। यहाँ से कॉल बन सकता है क्या? एक बार डाटा देखना पड़ेगा। 1057 पे, 1057 पे अभी भी यहाँ पे 87 और 121 है, मार्केट ऊपर जा रही है। रेजिस्टेंस अगर ये प्रॉपर यहाँ पे 22,500 पे शिफ्ट हो गई तो मार्केट 500 तक जा सकती है।
लेकिन हमारे लिए अभी कॉल का ट्रेड नहीं बन रहा है। और लेवल तो बना, 500 तक बना सकते हैं हम लोग, अभी अभी बना लेते हैं। कहाँ तक जा सकती है तो 500 के रेजिस्टेंस तक जा रही है। हम लोग एक एक स्ट्राइक प्राइस स्किप कर रहे हैं, 50 वाले स्ट्राइक प्राइस स्किप कर रहे हैं, मार्केट इतना ज्यादा वोलेटाइल है। और यहाँ देखिए अब 22,400 के अगर रेजिस्टेंस की बात करें तो अठारह हजार नौ सौ संतावन आ रही है। क्या ये रियल वैल्यू है? नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि उस टाइम में ये वाला स्ट्राइक प्राइस था ही नहीं, ये वाला स्ट्राइक प्राइस पे कोई एक्टिविटी था ही नहीं। एवरेज कब आती है? 9:30 के आसपास। उस टाइम में आप जाके देखिए 22,400 पे कुछ खास था नहीं आजू बाजू में। तो हमको करंट वैल्यू यूज करने पड़ेंगे, यहाँ करंट वाले रेजिस्टेंस की वैल्यू यूज करनी पड़ेगी जो 499 है, 499 और 500 का रेजिस्टेंस भी करंट यूज करना पड़ेगा। तो बाईस छह सौ सोलह है, यहाँ तक मार्केट दिख रही है, लेकिन हमारे लिए अभी कोई ट्रेड बन नहीं रहा है। इस कैंडल ने भी रिट्रेस करा, इस कैंडल ने भी करा। 11 और 11.3 पे देखते हैं डाटा को। 11 पे अभी भी ये 18 है, 118 और ये 88% है। ये 75, ये 75% के नीचे आ जाती है तो हम लोग कॉल का प्लान करेंगे। और हम लोग सपोर्ट से काफी ऊपर आ चुके हैं ऑलरेडी, तो भी रिस्क रहता है। यहाँ पे ओ आई चेंज आ रहा है 22,300 के आसपास, 1106 पे। मार्केट थोड़ा सा बुलिश, मतलब काफी बुलिश है इनफैक्ट, <laughs> लेकिन हमको ट्रेड अभी नहीं दिख रहा है क्योंकि सपोर्ट से हम लोग काफी दूर आ चुके हैं। एक बार चलिए लेवल का वेट करेंगे हम। इस कैंडल ने ऊपर क्लोजिंग दे दी, कौन से लेवल से क्लोजिंग ऊपर दी है? तो 320 के आसपास क्लोजिंग दी है। 300 का रेजिस्टेंस है क्या? 400 है, 200 के रेजिस्टेंस से ऊपर दिया है, 200 के रेजिस्टेंस से ऊपर क्लोजिंग दिया है। कितने बजे? तो ग्यारह बज के नौ मिनट पे, ग्यारह बज के नौ मिनट पे 200 के रेजिस्टेंस से ऊपर की क्लोजिंग दी है। मार्केट एटलीस्ट 300 के रेजिस्टेंस तक तो जानी चाहिए। यहाँ पे वीकनेस बन रही है। इनफैक्ट ये रेजिस्टेंस यहाँ से शिफ्ट हुआ है 500 पे, वहां से दोबारा वीकनेस क्रिएट कर रहा है 300 पे, तो इन दोनों के बीच में हाफ पे क्या होता है 400, 400 के रेजिस्टेंस तक जो कि 499 है, वहां तक अभी भी जा सकता है मार्केट। हम लोग कौन से लेवल पे खड़े हैं? तो हम लोग खड़े हैं 200 के रेजिस्टेंस पे। 200 319 है ना, वो 200 का रेजिस्टेंस है, वहां पे हम लोग खड़े हुए हैं 200 का रेजिस्टेंस, ठीक है, 300 का। तो हमको क्या देखना है, 200 के रेजिस्टेंस पे खड़े हैं तो 150 और 100 के स्ट्राइक प्राइस देखेंगे, काफी बुलिश है ये, 150 वाले बुलिश हैं, 200 वाले भी देखते हैं, ये भी बुलिश है। तो यहाँ पे रिस्क तो लिया जा सकता है, लेकिन ये ऑलरेडी काफी सपोर्ट से हम लोग दूर हैं, तो इसमें दिक्कत आ सकती है। 200 के रेजिस्टेंस, और एक और दिक्कत क्या हो रही है ना, 200 का रेजिस्टेंस करंट और एवरेज में काफी फर्क आ रहा है। 200 का रेजिस्टेंस एवरेज वाला 319 है जिसके ऊपर मार्केट ने क्लोज दिया है, लेकिन करंट वाला दो सौ चौरासी है। दो सौ चौरासी का लेवल ड्रॉ करें, अगर दो सौ चौरासी करंट कर रहे हैं, क्योंकि 400 और 500 पे तो वो आ ही नहीं रहे हैं, तो भी एक एक कैंडल पहले ही दिख रही है, वो दो सौ चौरासी एक कैंडल पहले ही दिख जा रही है। फिर तो 300 का करंट वाला करें 384 है, 384 कर देते हैं। उसके बाद 300 के बाद 400 का करेंगे, 400 का 492 है, 490, 400 के रेजिस्टेंस तक दिख रहा है मार्केट। हमको कब डाटा देखना है तो ग्यारह बज के छह मिनट पे देखना है। आप ग्यारह छह पे अभी भी वीकनेस उतनी है नहीं, ये 83% है, ये कभी ना कभी कांड कर सकता है। 200 के रेजिस्टेंस के ऊपर है तो हम लोग को देखना है 200, ये 200 के Registance होता है तो दो फिफ्टी, दो, टू फिफ्टी के सपोर्ट होते हैं, तो 200 को देखना है, वो बुलिश है, हमारे लिए अच्छी बात है। 150 भी बुलिश है और इवन 250 एक बार देख लेते हैं, 250 बेरिश है जिसके कारण से उसके सपोर्ट पे चल रही है। नीचे वाला बुलिश है। Registance में Registance 22,500 पे है जिसकी वीकनेस 300 पे है, मार्केट 400 के Registance तक जा सकती है। तो यहाँ पे थोड़ा रिस्की रहेगा, लेकिन कम क्वांटिटी से है, रिस्क मैनेज करके चलेंगे तो कर सकते हैं। और इनफैक्ट टारगेट तो यहाँ तक का दिख रहा है। एसएल कितना रहेगा, 50 पॉइंट्स का रहेगा। पहला टारगेट ये है, दूसरा टारगेट ये। कैंडल नीचे आई है और ऊपर जाके क्लोजिंग दी है। फिर भी एक बार डाटा देखते हैं 1121 पे। 1121 पे 300 पे Registance शिफ्ट हुआ है ओआई चेंज के कारण से। ओआई चेंज के कारण से 300 पे Registance शिफ्ट हुआ है, तो 300 के Registance तक का ही टारगेट अब देखेंगे 380 का ये लेवल है, इसी तक का हम लोग टारगेट देखेंगे। एंट्री कर सकते हैं क्या? कर सकते हैं शायद, एक बार देखते हैं। नीचे वाले बेरिश हो गए हैं क्या? नहीं हुए हैं। 300 वाले बुलिश हैं, 250 वाला बुलिश है और 200 वाला भी बुलिश चल रहा है। तो हम लोग एग्जिट तो नहीं करेंगे, लेकिन टारगेट अब छोटा कर लेंगे, 300 का 380 के आसपास। और 380 का टारगेट आया, उसके ऊपर ही कैंडल ने क्लोजिंग दिया। तो अगले 3 मिनट में डाटा देखते हैं। ग्यारह सौ, सॉरी, 1124 पे अब फिर से इस Registance की वीकनेस दिखी, ये दोबारा से 80 से 94% हो गए। फिर से 400 और 500, अब तो 500 हो गया क्योंकि ये शिफ्ट होने के बाद दोबारा से ऊपर जा रहा है, तो 500 के Registance तक का टारगेट मिल रहा है। चाहे कंटिन्यू कर सकते हैं इसको। और ये कौन सा लेवल है? तो 300 का Registance है, 300 का Registance है ना, 380, हाँ 300 के Registance के ऊपर मतलब 350 के सपोर्ट से हम लोग ट्रेड कंटिन्यू कर रहे हैं। तो हमको चाहिए 300, बेरिश नहीं होना चाहिए, नहीं है तो कंटिन्यू करेंगे। कैंडल नीचे आके क्लोजिंग नहीं दी, कैंडल नीचे क्लोजिंग नहीं दी, लेकिन नीचे तो आई थी। 1133 पे डाटा देखते हैं। 1133 पे 500 के अलावा बाकी सब भग गए हैं। कहाँ पे? तो 23,000 तक। अगर ऐसा हो रहा है, 500 का Registance है, वो भी वीकनेस दिखा रहा है, कहाँ तक? तो 23,000 तक। वॉल्यूम की परसेंटेज को देख लीजिए, क्या वो इंक्रीजिंग है। और इसमें भी आप देखिए डाटा आपको दिखेगा ना, 11:30 के बाद का ही डाटा दिखेगा। क्यों दिखेगा? क्योंकि उस टाइम से पहले ऑप्शन चेन पे था ही नहीं अपने पास, 23,000 स्ट्राइक प्राइस था ही नहीं। तो आप थोड़ा देर टाइम देंगे, ये इंक्रीजिंग है या नहीं। अभी के लिए तो हम लोग 500 तक का टारगेट देख रहे हैं, 589 का। इस कैंडल ने नीचे क्लोजिंग दिया, तो अगले 3 मिनट में क्या हुआ था देखेंगे। अभी भी कुछ चेंज नहीं हुआ है, ये भी 84% पे ही है, तो अभी कंटिन्यू कर सकते हैं हम लोग। एक कैंडल नीचे आई लेकिन ऊपर जाके क्लोजिंग दी है। 1142 पे फिर डाटा देखते हैं। 1142 पे 500 पे Registance और उस नीचे में 400 पे वीकनेस है, तो 400 का ही एक्सपेक्ट कर रहे हैं आप, तो 400 के तक नीचे आई एसएल के पास, थोड़ा सा उसे बच गया। टारगेट बुक कर लिया हो तो ठीक है, नहीं तो आप दोबारा एंट्री कर सकते हैं। क्या 1148 पे देखते हैं डाटा, 1148 पे कर सकते हैं जी, कंटिन्यू कर सकते हैं हम लोग। मार्केट है 300 के सपोर्ट पे, नहीं 300 के Registance पे, 379, हाँ 350 के रजिस्टर सपोर्ट पे है, नीचे वाला स्ट्राइक प्राइस देखते हैं, वो अभी भी बुलिश है, तो यहाँ से फिर से एक ट्रेड बनता है फ्रेश वाला। जो ऑलरेडी ट्रेड में हो तो कंटिन्यू करेंगे, जिन्होंने नहीं लिया उनके लिए एक फ्रेश एंट्री बनती है। यहाँ पे कैंडल फिर नीचे आई है, नीचे ही क्लोजिंग दी है। अगले तीन मिनट में क्या कुछ हुआ देखते हैं। 11:51 पे अभी भी कुछ खास हुआ नहीं, 500 तक का रास्ता खुला हुआ है। नीचे की तरफ वीकनेस बन रही है, फिर भी मार्केट 400 एटलीस्ट तो जानी चाहिए, और ये नीचे के लेवल तक आ गई, एसएल भी गया और नीचे के लेवल तक आई, तो यहाँ से एंट्री बन सकती थी। पहले तो एसएल काटो फिर एंट्री करो, इतना पॉसिबल नहीं होता है। अभी देखते हैं 11:54 पे क्या डाटा कह रहा था। 11:54 पे डाटा अभी भी बोल रहा है मार्केट 500 तक जाएगी, 500 तक जाएगी। यहाँ पे ओआई चेंज देखिए 7% हो गया, और मार्केट कहाँ तक 200 के सपोर्ट पे भी आ गई थी, 235, 210 है, लेवल काफी चेंज हो रहे हैं यहाँ। तो यहाँ से एंट्री बनती है एक 200 का। एक बार देखते हैं ओआई का ग्राफ क्या बोल रहा है, बुलिश है, 150 का तो काफी बुलिश है, तो यहाँ से एक एंट्री बनती है। इसका एसएल काट के आप दोबारा चाहो तो यहाँ पे एंट्री भी कर सकते हो। टारगेट 500 के रेजिस्टेंस तक, एसएल 50 पॉइंट्स का। क्या यहाँ से एंट्री बन सकती है? जिनका इस लेवल से छूट गया वो यहाँ से एंट्री ले सकते हैं क्या? 1209 से, 1209 पे 300 पे रेजिस्टेंस आ रहा है, लेकिन वीकनेस अभी भी इसकी 22800 पे बनी हुई है, तो ये जाने को तो ऊपर जा सकता है। हम लोग 22,284 के लेवल पे हैं, वो कौन सा लेवल है? 284 लगभग ये 250 का सपोर्ट है। 200 वाला देखते हैं, 200 वाला बुलिश है अभी भी, तो यहाँ से भी एंट्री बन रही है। बारह चल बारह बज के बयालीस मिनट पे, बारह बयालीस पे मार्केट 300 के का रेजिस्टेंस बना रहा है, जो 400 पे वीक है। ओआई चेंज का खेल चल रहा है यहाँ पे, ओआई चेंज 400 पे वीकनेस बना रखा है। हम लोग कौन से लेवल पे हैं? तो 250 के सपोर्ट पे हैं। अगर नीचे वाला स्ट्राइक प्राइस बेरिश नहीं होता है तो एंट्री कर सकते हैं, तो यहाँ पे फ्रेश एंट्री भी बन रही है। और इसका एसएल जाएगा क्या? हाँ, यहाँ पे अगर फ्रेश एंट्री थी उसकी एसएल जाएगी। फाइनली इसका टारगेट यहाँ पे आएगा एक बज के संतावन मिनट पे, एक बज के संतावन मिनट पे फोर एटी फाइव का लेवल आया है। वन फिफ्टी सेवन पे देखते हैं डाटा को। सपोर्ट बाईस हजार पे, सपोर्ट आगे नहीं आ रहा, रेजिस्टेंस 500 का है, 500 तक मार्केट जानी चाहिए। रेजिस्टेंस में अपने आप में वीकनेस भी है टॉप पे, तो ये और ऊपर जा सकती है। पुट हम लोग के लिए बनेगा नहीं, अब सपोर्ट काफी रिस्क, सॉरी पुट तो बनेगा नहीं, सॉरी कॉल, कॉल रिस्की हो जाएगा, पुट बनेगा नहीं, क्योंकि रेजिस्टेंस काफी ऊपर दिख रहा है, मार्केट मोमेंटम में है और ऊपर जा सकती है। टाइम भी खत्म हो चुका है, इसके अलावा आगे और भी ऊपर गई थी, देखें तो क्या क्या हुआ। थोड़ा सा अलग अलग अपने कन्वेंशनल तरीके से थोड़ा सा अलग से ट्रेडिंग करना पड़ेगा। एस एल फिफ्टी पॉइंट्स का टारगेट हंड्रेड पॉइंट्स के आसपास, हंड्रेड, टू हंड्रेड, थ्री hundred points का कैंडल, एक ही कैंडल सौ सौ पॉइंट के बन रहे थे, तो एक टारगेट एक एसएल, दो टारगेट एक एसएल, दो एसएल और तीन टारगेट, और बड़े बड़े टारगेट हैं, छोटे छोटे एसएल हैं, तो आज तो प्रॉफिटेबल होना चाहिए। ये था जी आज का post market analysis. इसको मैं जानबूझ के ऐसा कर रहा हूं ताकि इसको आप फॉलो ना करें। AOC के अकॉर्डिंग ठीक चला है, लेकिन जो हम लोग करते हैं ट्वेंटी पॉइंट्स का एसएल।
ट्वेंटी फाइव पॉइंट्स का एसएल और फिफ्टी पॉइंट्स फोर्टी फाइव पॉइंट्स का टारगेट उससे अलग है। मार्केट इतना ज्यादा वोलेटाइल है तो यहाँ पे सेफ ट्रेडर के लिए जगह नहीं है। रिस्की है तो रिस्की ट्रेडर कर सकते हैं ट्रेडिंग, लेकिन उससे भी ज्यादा दिक्कत क्या होती है ना, एम टू एम देखने पे। <laughs> अगर आप अपना प्रॉफिट लॉस देख रहे हैं तब काफी दिक्कत होगी। प्रॉफिट एंड लॉस अगर आप देख रहे हैं तब आज के मार्केट में काफी दिक्कत है। एक ही कैंडल में सौ पॉइंट ऊपर सौ पॉइंट नीचे प्रीमियम जा रहे हैं बैंक निफ्टी का। निफ्टी के भी वैसे ही होंगे, पचास साठ पॉइंट तो ऊपर नीचे कर ही रहे होंगे।